हेलो दोस्तों, कैसे हो? अम, मुझे पता है मैं बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ, पर यार कोई टॉपिक ही नहीं मिल रहा था और uh, मैं सजेशंस में देख रहा था अगर कोई uh, नया टॉपिक आप चाहते हैं जिसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ। uh, फिर मुझे ख्याल आया कि मेरे सारे बहुत सारे अपने भाई लोग uh, दोस्त सारे वेट कर रहे हैं इंडिया में, जिनको पीआर अप्रूव हो चुका है या जो स्टूडेंट्स है जो यहाँ पे आके पढ़ना चाहते हैं Canada में, तो उनके लिए सोचा कुछ टिप्स दे दूँ बिफोर और while they are waiting, because now थोड़े थोड़े फ्लाइट्स खुलने लगे हैं जो मुझे पता चला है। आई होप आप सारे लोग कोविड नाइन्टीन से, कोरोना वायरस से सेफ हो, सुरक्षित हो, uh, बिना वजह हाथ धो रहे हो, हमेशा मास्क पहन रहे हो और बिना वजह घर के बाहर तो नहीं जा रहे हो। प्लीज़ लुक आफ्टर और please keep the hope that एक दिन ये सब ख़त्म हो जाएगा, एक दिन ये सब ज़बरदस्त रंगीन कहानी बन जाएगी और हम आ, अपने पोते पोतियों को या what ever that is हम लोग एक दिन आ, बता पाएंगे। तो मेरा आज का वीडियो है जॉब के बारे में। जॉब ये बहुत भारी भरकम सब्जेक्ट है सबके लिए, स्पेशली न्यू इमिग्रेंट्स के लिए, स्पेशली उनके लिए जो स्टूडेंट्स है और अपना फीस का खर्चा निकालना चाहते हैं जॉब करके यहाँ Canada में, या जो कपल्स है, जो फैमिलीज है जो चाहते हैं कि तुरंत उनको जॉब मिल जाए और उनके खर्चे निकलने लगे और उनके सेविंग्स को उनको टच ना करना पड़े। तो खुशखबर ये है दोस्तों के Canada का जॉब मार्केट काफ़ी रिस्पॉन्सिव है और उसके वजह से आ, मैं ये नहीं कह पाऊँगा कि आ, सारे लोगों के साथ आ, ये होगा, बट आप अगर कोशिश करेंगे तो आपको जॉब इंडिया में बैठ के ही मिल जाएगी और ये पॉसिबल है और लगभग मेरे केस में ये तो हो ही गया था। सो, मैं मेरी स्टोरी भी शेयर करना चाहूँगा। At the same time I will say that मैंने क्यों Canada का जॉब मार्केट रिस्पॉन्सिव बोला। अभी मैंने uh, पहले यूके में काम किया है, इंडिया में तो ज़रूर काम किया है, दुबई में काम किया है और अभी Canada में काम कर रहा हूँ। तो uh, मैं ऐसा बंदा हूँ जो I normally keep applying for jobs just to see and test the market that what's my value and what's going on. तो because when I apply for jobs मेरे को एक इंटरव्यू का experience भी आ जाता है, इवन दो वो पर्टिकुलर जॉब मुझे बिल्कुल uh, चाहिए नहीं या उतना मैं ईगर नहीं हूँ, फिर भी मैं जाके अप्लाई करता हूँ तो एक जॉब मार्केट का अंदाज़ा आ जाता है। कैनेडियन जॉब मार्केट में ऐसा है कि ये जॉब मार्केट में बहुत रिस्पॉन्सिव इसलिए कह रहा हूँ कि आपको रिप्लाई तो आ ही जाएगा। एक तो येस नो आगे बात करेंगे, ये कोई ना कोई रिप्लाई आप तो सुन ही लोगे उनसे। ऐसा नहीं होगा कि आप आपने अप्लाई किया और आपने कुछ सुना नहीं। तो ये एक काफ़ी हद तक आपको रिस्पॉन्स मिल जाता है, विच इज़ गुड, because आपको पता चल जाता है कि आपको अगर ज़्यादा नो आंसर्स आ रहे हैं तो आपको कुछ बदलना चाहिए, आपको अच्छे रिस्पॉन्स मिल रहे हैं तो you are on a right track, right.
सो uh, क्या हुआ कि uh, मेरे बारे में तो ऐसा हुआ कि मैं था दुबई में uh, जब मुझे पता चला कि यहाँ पे मुझे आना है और मेरे को पीआर अप्रूव हो चुका है। So when I was preparing to come here और मैं विनिपेग के बारे में जहाँ मैं हूँ वहाँ के बारे में रिसर्च कर रहा था लाइफस्टाइल खर्चे ये सारी चीज़ें जो ऑब्वियसली आप कर ही रहे होंगे। At the same time I was looking for how to seek jobs उस टाइम पे मेरा एक दोस्त था अभी भी है टोरंटो में। uh, उसने मुझे एडवाइस किया था कि always follow this website called Indeed Indeed आपने शायद सुना होगा ये सारी नौकरी मॉन्स्टर जैसी ही वेबसाइट है पर Indeed Canada में बहुत ज़्यादा फॉलो की जाती है। Indeed की बात यह है कि आप Indeed में अलग अलग प्रोफाइल्स बना सकते हो। सो, आप अगर uh, समझो आपका फील्ड पहले से रहा है इलेक्ट्रॉनिक सेल्स का तो आप इलेक्ट्रॉनिक सेल्स की एक प्रोफाइल और उसका कवर लेटर बना के आपके अकाउंट में सेव कर सकते हो। पर आपको लगता है कि शायद इलेक्ट्रॉनिक सेल्स में जॉब ना मिले आपको शायद ग्रोसरी सेल्स करना पड़े तो उसके लिए अलग से आप प्रोफाइल और कवर लेटर बना सकते हो। ऐसे तीन चार पाँच प्रोफाइल्स आप बना सकते हो depending on what industries you are looking at. Of course हर देश की तरह यहाँ पे भी you will see retail, grocery, you know, uh, different uh, chain restaurants, hospitality, all of these places have maximum job openings. So यहाँ पे भी वही है, तो आप उस हिसाब से अलग अलग जगहों पे अलग अलग प्रोफाइल आप अपने ऐप में बना सकते हो। और ऑल्सो ये एप्लीकेशन भी है, सो वेबसाइट भी है और मोबाइल ऐप भी है। सो आपका एक बार प्रोफाइल बन गया समझो, उसके बाद आप ऑन the go jobs के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे जॉब पोस्टिंग आएगी वैसे आप उसको देख पाओगे और तुरंत अप्लाई कर पाओगे। तो आप ये सारा काम अगर इंडिया में बैठ के करोगे तो बेहतर है। दूसरा ज़रिया LinkedIn भी है। LinkedIn काफ़ी फेमस है यहाँ पे, जो इंडिया में भी है ऑफ कोर्स। तो यू अगर बनाया नहीं है तो आपका प्रोफाइल एक अच्छे से बना दो LinkedIn पे, आपको रिक्रूटर्स मिल जाएंगे और फिर उस हिसाब से आप LinkedIn में तो अप्लाई कर ही सकते हो। I am sure a lot of you people already know how LinkedIn works. And Kijiji तो है ही, Kijiji के बारे में जितना बोला जाए उतना कम है। Kijiji Canada का बैकबोन है इधर की लाइफ का, हर चीज़ बेची खरीदी जा सकती है और जॉब भी मिल जा सकते हैं। तो Kijiji तो आप यूज़ ही कर सकते हो, पर make sure LinkedIn is your main domain to look for jobs because it really helps. एक और गुड न्यूज़ है uh, ये कोविड नाइन्टीन और uh, सारी चीज़ों के वजह से। I know ये वायरस किसी के लिए भी गुड न्यूज़ नहीं है, बट इसमें एक अच्छी बात ये है कि सारे लोग जो सारे जॉब्स है काफ़ी सारे ऑनलाइन हो रहे हैं। सो जो जॉब्स पहले ऑफलाइन थे, ऑफिस बेस्ड थे या जो भी सारी सारे इंटरव्यूज़ ऑफिस में होते थे या आपको पर्सनली जाना पड़ता था, ये सारे इंटरव्यूज़ अभी ऑनलाइन हो रहे हैं। तो उसका एक बेनिफिट ये है कि ये सारे इंटरव्यूज़ में आप वर्चुअली अटेंड कर सकते हो और इंडिया से ही अटेंड कर सकते हो। सो वो बैरियर जो जो कंट्री का बैरियर है कि आप फिजिकली यहाँ पे अभी तक नहीं हो तो वो बैरियर हट जाता है, आप वर्चुअली वो इंटरव्यू अटेंड कर सकते हो। I know India के हिसाब से बहुत ऑड टाइमिंग हो जाएगी early mornings late nights whatever that is but at least आप एम्प्लॉयर से मिल पाओगे virtually and you can probably have a job offer before you land here तो मैं, मैंने, मेरे बारे में ऐसा हो गया था कि मैंने, मेरे को जो पहला रिस्पॉन्स आ गया था वो डॉफिन के एक बंदे का था। डॉफिन मैंने यहाँ विनीपेग से काफ़ी दूर है, शायद तीन चार घंटे की डिस्टेंस पे है बाय ड्राइव सो और जॉब नहीं था तो I was even ready to take that वो बंदा इतना सही था एंड uh, यहाँ पे डाइवर्सिटी होने के वजह से uh, ऐसा नहीं है कि आप इंडिया से आ रहे हो तो you know आपको कोई इम्पोर्टेंस नहीं देगा या ऐसा कोई नहीं है। वैसे मैं मेंटली प्रिपेयर था आप भी रहना कि आपका जो करंट डेजिग्नेशन है uh, उससे शायद आपको एक दो डेजिग्नेशन कम वाला ही जॉब मिल सकता है तो आप मेंटली प्रिपेयर रहना to start with but things change very quickly so starting में आपका जो भी जॉब हो वो आपका परमानेंट तो नहीं होगा। That is just your launch pad to start looking for more jobs here once you come so ये डॉफिन का जो बंदा था उसने मुझे एकोमोडेशन uh, ऑफर की थी कि आप आ जाओ and you know don't worry you can just live with us and और live here I I arrange for your accommodation just come meet me and and you can start working और uh, वो एक सुपरवाइजर जॉब था हॉस्पिटैलिटी फील्ड में। Um, उसके बाद uh, मुझे यहाँ विनीपेग uh, के ही एक रिक्रूटर ने कांटेक्ट और रिप्लाई बैक किया था uh, जिन्होंने बोला था कि आप आ जाइए when you are here when you like settle down a little bit come and see me जैसे हम मिलते हैं we can do some interview I can talk to you and then we will you know sign up a contract or offer letter whatever that is so so ये चीज़ें हो सकती है और ये काफ़ी इजीली और क्विकली हो गई थी। तो I am hoping that आपको भी इस चीज़ का एडवांटेज मिल सके और आप इस डायरेक्शन में कोशिश करो। और एक टिप देना चाहूँगा कि have a virtual number I know एक uh, तरीका है where you can get virtual Canadian SIM जिससे यहाँ के कोई भी एम्प्लॉयर अगर आपको कांटेक्ट uh, करना चाहेंगे तो उनको लगेगा कि वो एक लोकल नंबर डायल कर रहे हैं और आपको वहाँ पे इंडिया में कॉल रिसीव होगी। I know call काफ़ी एक्सपेंसिव हो सकती है वो वाली but it's all worth it अगर आपको एक एडवांटेज चाहिए by from all the thousands और whatever new immigrants coming into your city आपको ये वर्चुअल नंबर वो एक एडवांटेज दे सकता है where you can actually talk to your employer do a phone screening और what ever सो इससे एक हेल्प हो सकती है। Uh, और बात ये नहीं है और I am sure आपने सर्च तो किया होगा ये फ़ील्ड में कि Canada में एम्प्लॉयज़ को क्या चाहिए। तो आ, कोई लोग बोलेंगे कि यार एक्सेंट का प्रॉब्लम है कल्चर डिफरेंट है या कैनेडियन एक्सपीरियंस नहीं है ये सारी चीज़ें बहुत हाईलाइट हो जाएँगी कि इसके वजह से भाई जॉब नहीं मिलता बड़ी मुश्किल है। आ, मैं मैं कहूँगा ऐसी कोई जॉब नहीं है। सॉरी ऐसी कोई बात नहीं है। uh, बात ऐसी है कि Canada एक बहुत डाइवर्सिफाइड कंट्री है। यहाँ पे हर तरह के हर जगह से लोग हैं। अगर टोरंटो सिटी का ही ज़िक्र किया जाए तो there is at least one person from every country in the world living in Toronto so आप इमेजिन कर सकते हैं वैसी वैसी ही बात है यहाँ पे। तो वो रेसिज्म का या वो चीज़ का सवाल नहीं आता कि यार गोरा है तो गोरे को ही हायर करेगा नन ऑफ़ that sort और बात यह है कि कैनेडियन एक्सपीरियंस की बात थोड़ी आ जाती है बट आपके पास अगर अच्छा प्रोफ़ाइल है and what I mean and I am meaning from my experience because मेरे जॉब के चलते मुझे भी काफ़ी हायरिंग करनी पड़ती है uh, तो I am telling you from my personal experience that when we look for right employees uh, or right candidates, uh, what we look for is a good profile and not uh, just a Canadian experience. In fact, we don't even look for certain experience or skills because we uh, hire the right attitude, right behavior and not the right profile. So uh, इसमें क्या होता है कि uh, समझो आप एक uh, थोड़े बहुत एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हो पर आपका एक्सपीरियंस जो है वो uh, काफ़ी सारी जगहों पे तीन चार छः जगहों पे uh, तीन तीन छः छः आठ आठ महीने का रहा है uh, तो उसको हम लोग एक जॉब हॉपर जैसे देखते हैं। उसके वजह से क्या होता है कि we don't see a clear commitment in your profile जो एक ऑब्स्टिकल हो सकती है। दूसरी एक ऑब्स्टिकल हो सकती है जिसमें uh, आप टोटली फ्रेशर हो और आपने स्टडीज़ की है बट आपने दूसरा कोई चीज़ मेंशन नहीं की। I know जो आपका स्टडीज़ में स्कूल में या ऑफ़ रिकॉर्ड्स जो आपके प्रोजेक्ट्स आप करते हो जो वॉलंटियरी वर्क करते हो या जो कोई सोशल वेलफेयर के वर्क करते हो it could be even like आपने अगर कोई फेस्टिवल में एज अ टीम काम किया है टू बिल्ड और टू मेक it happen कोई इवेंट में आपने काम किया है फिर वो घर की शादी हो या uh, कोई भी दूसरा फेस्टिवल हो या जो भी है uh, ये सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोफाइल में काफ़ी मैटर करती है। आपको फनी लगेगा but a volunteer work experience a group activity tutoring mentoring पब्लिक वेलफेयर की चीज़ें, ये सारी चीज़ें काफ़ी यहाँ पे मैटर करती है on your profile. So if we are hiring a fresher, we look for that diversified experience, that जो बंदा है क्या वो हमारी टीम में एक वैरायटी लेके आ रहा है, जो वैरायटी हमें आगे चल के हेल्प होगी, जो हमारे कल्चर में एक वैल्यू ऐड करेगा हमारी कंपनी के कल्चर में। So all that matters. So make sure you think deep into your uh, profile and what you have done until now, and show off, show off all that, because finding a job is selling yourself. So um, please आप वो सारी चीज़ें ध्यान में रखना। Um, one last thing I would say is about the salary. So हर एक प्रोविंस का अलग मिनिमम वेज रेट है और वो मिनिमम वेज के रेट के हिसाब से uh, यहाँ पे एक्सपेंसेस है। सो फॉर एग्जांपल अगर मिनिमम वेज रेट अल्बर्टा का फोर्टीन या फिफ्टीन है, I don't remember exactly, but आप गूगल कर सकते हो, या इवन टोरंटो का और ऑन्टारियो का मिनिमम वेज अबाउट फोर्टीन फिफ्टीन है, पर उधर के एक्सपेंसेस भी वैसे ही उसी हिसाब से ज़्यादा है। पर आप अगर सास्क या मैनिटोबा में आओगे, यहाँ के मिनिमम वेज ग्यारह बारह के बीच में है एंड यहाँ के एक्सपेंसेस भी उस हिसाब से कम है। So it it doesn't matter so much because आप अगर ज़्यादा कमाते हो ज़्यादा स्पेंड करना पड़ेगा, आप अगर कम कमाते हो कम स्पेंड करना पड़ेगा। बट uh, ये ज़रूर ध्यान में रखना कि आपको twenty to thirty percent tax pay करना पड़ सकता है depending on your bracket and depending on your province. So वो टैक्स आप ध्यान में रखना। मैं uh, यहाँ पे दुबई से काम करके आया था। दुबई में uh, इतने सालों में टैक्स जैसी कोई चीज़ का पता नहीं था। It was all tax free income, it still is. So यहाँ पे आके जब बीस तीस परसेंट टैक्स भरना पड़ा तो बहुत दर्द हो गया। सो uh, प्लीज़ आप uh, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें and hope we can meet one day. Thank you. And yes, one last thing, uh, don't forget to like, share and subscribe my channel, um, and please uh, recommend or suggest what would you like to know more about my life in Canada, about my experiences and tips that I can share with you. Thank you.